Hii everyone, नमस्कार, welcome back to my channel Haridwar family vlogs. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, बहुत अच्छे होंगे। सुबह का टाइम है और टाइम साढ़े चार का है सुबह के, आ, क्योंकि इनको आज बाहर जाना है मीटिंग के लिए। तो इनको मीटिंग के लिए इस वीक में ही दो बार जाना पड़ गया बाहर, तो ऑफिस का काम है, टाल नहीं सकते और इनको दिल्ली जाना पड़ता है, तो इसलिए आज मैं जल्दी उठी हूँ क्योंकि ये जल्दी निकलेंगे। तो बस ये नहा रहे हैं, तैयार हो रहे हैं, मैं इनके लिए चाय बना रही हूँ यहाँ पे। और breakfast वगैरह कोई ज़्यादा बनाना नहीं है, ना ही मुझे कोई लंच पैक करके देना है क्योंकि ऑफिस में ही इनका लंच होता है। और ऐसा नहीं अकेले जा रहे हैं, कोई और भी जा रहा है, किसी और को रास्ते से पिक करेंगे ये। तो बस ऐसा नहीं है कि मैं लंच पैक करके दूँगी, तो एक दो ब्रेड दे दूँगी इनको सेक के, क्योंकि सुबह ऐसे खाली चाय में तो काम नहीं चलेगा। breakfast जो इनका होगा तो वो काफ़ी लेट होता है, तो इसलिए अब हल्का सा दे दूँगी क्योंकि इंसुलिन भी लेना होता है इनको, तो इसलिए। तो बस वही सब मैं यहाँ पे तैयारी कर रही हूँ। चार बजे उठ गए थे तो पानी वानी दिया पहले इनको, फिर जो है अब नहाना धोना हो रहा है। और वैसे मैं डेली में जो मेरा रूटीन है वो या तो मैं पाँच बजे उठती हूँ या फिर साढ़े पाँच तक भी मैं उठ जाती हूँ, क्योंकि पापा भी नहीं है अभी यहाँ पे, तो इसलिए थोड़ा सा लेट मेरा हो जाता है। लेकिन आज थोड़ा सा जल्दी उठी हूँ इस वजह से कि इनको जाना है। तो बस चाय बनने वाली है और फिर इनके मैं बादाम भी छील दूँगी जो रात में सौक करके रख देते हैं, बच्चों के भी, सबके लिए ही करते हैं, तो इनके वो छील दूँगी, सब कुछ तैयार कर दूँगी तब तक। तो इनकी तैयारी हो गई है। और ऐसा नहीं है कि एक दो दिन के लिए जा रहे हैं, मतलब आज ही रात तक आ जाएंगे, हाँ देर रात तक आएंगे लेकिन आ जाएंगे। तो ऐसा कुछ नहीं है कि को बहुत ज़्यादा सामान लेके जाना पड़ता है, कुछ भी नहीं, बस अपना जो है इनका फ़ाइल वगैरह है वो इन्होंने रख ली है और मैं लॉक वगैरह खोलने की तैयारी कर रही हूँ।
इनके जाने के बाद मैं एकदम काम में नहीं लगी थी तो थोड़ा देर बैठी और पीछे थोड़ी देर वॉक किया। तो अब मैं काम में लगी हूँ। कहते हैं जैसे कोई घर से जाता है तो एकदम काम में साफ़ सफाई में बिल्कुल भी नहीं लगना चाहिए, क्योंकि सबसे पहला काम मेरा बिस्तर उठाना और उसके बाद फिर झाड़ू लगाना ही होता है, क्योंकि एक्स्ट्रा बिस्तर लगता है इस रूम में, गर्मी की वजह से एसी इसी में है तो इसलिए। तो बस वॉक करने के बाद फिर मैं झाड़ू लगाने लग गई हूँ और सारे घर में अब झाड़ू निकाल दूँगी। और आज घर में थोड़ा सा कचरा दिखाई दे रहा है क्योंकि आ, कल ही स्टॉक आया था तो जैसे ही स्टॉक आता है ना तो फिर सारा ओपन करना खोलना तो वो थोड़ा सा हो ही जाता है। कारपेट वगैरह बिछा हुआ था तो वो भी मैंने उठा के रख दिया है जिससे कि झाड़ू अच्छे से निकल जाए। और रोशनी हो गई है बाहर अच्छे से क्योंकि गर्मी के मौसम में बहुत जल्दी रोशनी हो जाती है। तो बस अब मैं बाहर तक, अंदर से बाहर तक पूरे घर में झाड़ू लगाऊँगी। और ये मेरा डेली का ही रूटीन होता है, ये नहीं कि ये आज का ही है तो ये तो रूटीन डेली का ही होता है मेरा। घर में कूड़ा कचरा है नहीं है, उससे मुझे कोई मतलब नहीं है, मैं झाड़ू निकालती ही निकालती हूँ पीछे से लेके आगे तक पूरे घर में। झाड़ू करने के बाद फिर मैं किचन में आ गई थी और थोड़े से मेरे बर्तन आज रात के भी पड़े हुए थे। सर दर्द था रात बहुत ज़्यादा तो नहीं हुए थे पूरे बर्तन, कुछ रह गए थे बाद के। और अब चाय के, इनके जो भी मेरे बर्तन हुए थे वो मैंने साफ़ कर दिए हैं और अब यहाँ पे किचन को अच्छे से क्लीन करूँगी क्योंकि रात में मेरा काम ऐसे ही रह गया था। गैस के ऊपर थोड़ी सी दाल निकली हुई थी तो वो भी मैंने साफ़ कर दी है। साथ साथ साफ़ कर देते हैं तो फिर जलता नहीं है जो इसकी ट्रे वगैरह होती है, नहीं तो बहुत ज़्यादा जल जाती हैं, वो फिर अच्छा नहीं लगता। तो जैसे ही एक बार कुछ निकल गया, खाना गिर गया, चाय गिर गई, दूध गिर गया तो फिर उसके ऊपर अगर हम दोबारा से कुछ कर लेते हैं ना, फिर वो जल जाता है तो साफ़, बिल्कुल भी साफ़ नहीं होता। तो बस वो सब मैंने कर लिया है। बाकी तो ऐसे ही रख दिए हैं पहुँच के और एक मैंने मांज दिया है अच्छे से। तो इसको मैं पहुँच के साथ साथ ही लगा दूँगी। फिर ट्रे जल जाती हैं तो बहुत ज़्यादा जम जाता है उनके ऊपर काला काला तो वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। और बस सारी स्लैब मैं अच्छे से साफ़ कर दूँगी। यहाँ पे सिंक मांज दूँगी एक बार और, क्योंकि फिर मंदिर के पूजा के बर्तन मुझे साफ़ करने होते हैं। सिंक वगैरह तो मैं डेली ही साफ़ करती हूँ एक बार, जो दो चार, क्योंकि गर्मी है, दो चार बर्तन तो होते ही होते हैं पानी वगैरह के गिलास तो इतना तो होता ही है। तो सुबह ये मेरा डेली का ही है काम, सिंक वगैरह मांजना। मेरे घर में पानी इतना हार्ड है, बहुत ज़्यादा पानी जमता है, चाहे मैं कितना भी साफ़ कर लूँ तो टैब वगैरह सब पे पानी जम चुका है। इतना साफ़ करती हूँ लेकिन फिर भी कितना भी कर लो नहीं होता है साफ़, तो इसलिए कम से कम तीन बार मैं दिन में सिंक मांजती हूँ, जिससे कि ज़्यादा गंदा ना हो। और बस ये काम तो मेरा कंप्लीट हो चुका है यहाँ पे।
आज आलू बॉयल करने हैं तो उसके लिए मैं यहाँ पे कुकर चढ़ा रही हूँ और आलू धो के मैंने उसमें डाल दिए हैं। क्योंकि आज breakfast में बच्चों के लिए बनाऊँगी sandwich, ब्रेड रखी हुई है, जैसे कि इन्हें मैंने दो ब्रेड सेक के ऐसे ही दे दी और बच्चों के लिए sandwich बनाऊँगी। आधा नींबू मैंने कट करके उसमें डाल दिया है। आलू में टेस्ट अच्छा आता है, गर्मी के जो आलू है ना हल्का सा मीठापन आ जाता है। अगर खटाई डाल के हम बॉयल करते हैं तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। ऊपर से हमारा कुकर भी अच्छे से साफ़ हो जाता है खटाई की वजह से। तो इसके बाद फिर मेरा पोछा वगैरह सब हो चुका है यहाँ पे और मैं नहा ली हूँ। तो ये देखिए मेरा गार्डन, बहुत ही अच्छे अच्छे फूल खिले हुए हैं, गुलाब के भी फूल खिले हुए हैं और उधर गुड़हल के भी बहुत ही अच्छे फूल खिले हुए हैं। तो बस अच्छा लगता है थोड़ा सा गार्डन में इस टाइम इस टाइम का मौसम भी अच्छा होता है, ठंडा सा ही मौसम होता है। नहीं तो दिन में तो इतनी गर्मी होने लगी है आजकल बहुत ज़्यादा। तो बर्तन वगैरह मैंने साफ़ कर लिए हैं, मंदिर साफ़ कर लिया है। अब यहाँ पे बर्तन अच्छे से पोंछ लूँगी। और मेरे मंदिर के बर्तन थोड़े से पीले और जो तांबे वाले लोटे हैं ये भी थोड़े से गंदे हो रहे हैं, क्योंकि बरसात के मौसम में ना बहुत जल्दी पीतल हो, तांबा हो तो बहुत जल्दी डार्क कलर हो जाता है इनका। तो ये मैं साफ़ करूँगी, लेकिन आज तो मैंने ऐसे ही कर लिए हैं नॉर्मली जैसे डेली करती हूँ। लेकिन इनको बीच बीच में साफ़ करना पड़ता है तभी जाके चमकते हैं, लेकिन बरसात के मौसम में ना फिर से जल्दी हो जाते हैं। तो बस फूल वगैरह मेरे तैयार हो चुके हैं, दिया बाती सब तैयार कर लिया है और अब मैं यहाँ पे करने लगी हूँ पूजा।
स्वामी शिव ओंकारा ब्रह्मा विष्णु सदा शिव ब्रह्मा विष्णु सदा शिव अर्धांगी धारा ओम हरे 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 महादेव।
पूजा भी मैंने कर ली है और यहाँ पे अब बच्चों के लिए दूध बना रही हूँ क्योंकि टाइम काफ़ी हो गया है। सारा काम मैंने ख़त्म सुबह ही कर लिया है तो फिर तो लेट हो ही जाता है और पूजा में मुझे थोड़ा सा टाइम लगता है, कम से कम आधे से पौना घंटा तो लगता ही लगता है। कान्हा जी को स्नान कराना होता है, फिर पूजा, मंदिर क्लीन, तो पौना घंटा तो आप मान के चलिए इतना तो लगता ही लग, लगता है, मुझे डेली लगता है इतना।
और बस अपने लिए मैंने चाय बना ली है यहाँ पे और अभी तक मैंने चाय वगैरह कुछ भी नहीं ली थी। सुबह इतनी जल्दी इनके साथ मैंने चाय नहीं ली क्योंकि मुझे आदत है सात के बाद ही चाय लेने का। सुबह के सात, साढ़े सात, आठ तक भी मैं ले लेती हूँ चाय तो ये मेरा टाइम होता है। तो बच्चों के लिए दूध और बिस्किट, बादाम, किशमिश ये मैंने सब रख लिया है, बादाम छील दिए हैं और मेरी चाय। तो हम तीनों माँ बेटा बैठ चुके हैं और श्रेय भी हाँ नहा धो लिया है। श्रेय ने बाहर धुलाई कर दी है। बाहर मैं धुलाई नहीं करती हूँ, श्रेय ही कर देता है, मैं कभी भी नहीं करती। हाँ श्रेय कहीं गया है या कोई मजबूरी है तो मैं बाहर धुलाई करती हूँ, नहीं तो मैं अंदर अंदर का कर लेती हूँ और बाहर का काम हमेशा श्रेय कर देता है। तो इसने अपनी धुलाई कर दिया क्योंकि फिर धूप इतनी तेज़ आ जाती है कि पूछिए मत। तो उठते ही इसने भी अपना धुलाई वगैरह का काम निपटा दिया और नहा लिया है और अब बचा है अंश, तो इसको हमने अभी उठाया है और ये ब्लैंकेट आप देख रहे हैं साइड में, तो ज़बरदस्ती इसको इसके पैरों से हमने हटाया है। ऐसे ही करता है रोज़। तो इसको कुछ काम नहीं है, बस बाहर की धुलाई है तो श्रेय कर देता है, बाकी इसका काम और दूसरे बहुत होते हैं और इनकी आठ बजे अब क्लास शुरू हो जाएंगी। तो बस चाय वाय के बाद फिर श्रेय की चलेगी एक क्लास और अंश की भी, तो एक एक क्लास करने के बाद फिर मैं इनका breakfast बना दूँगी। और breakfast में आज बनाने वाली हूँ इनके लिए आलू वाले sandwich, तो उसकी तैयारी करूँगी, लेकिन अभी नहीं करूँगी, थोड़ी देर में बैठूँगी, रेस्ट करूँगी और व्हाट्सएप वगैरह देखूँगी। हालांकि फ़ोन मुझे मिलता ही नहीं है सुबह के टाइम में, क्योंकि दोनों की क्लास आएंगी और दो फ़ोन घर में हैं, तीन फ़ोन है लेकिन एक में रिचार्ज वगैरह हम नहीं रखते हैं, वो ऐसे ही है। तो दो फ़ोन है और दोनों को एक एक लेके बैठ जाते हैं ये, आ, क्योंकि पहले जो आ, क्लास आती थी वो लैपटॉप में हो जाती थी, लेकिन अब जो ऐप से हो रही है वो लैपटॉप में नहीं हो रही है, तो दोनों फ़ोन ही रखते हैं। अब मैं आई हूँ किचन में और breakfast बनाने की तैयारी करूँगी। यहाँ पे कढ़ाई चढ़ाई है, उसमें थोड़ा सा हींग जीरा डाल दिया है ऑयल गर्म होने के बाद, और फिर प्याज और हरी मिर्च। प्याज को बहुत ज़्यादा नहीं भूनूंगी, हल्का सा ही मैं यहाँ पे भूनने वाली हूँ इसको। और जैसे ही हल्की सी प्याज हमारी भुन जाएगी, देखिए थोड़ा सा भुनने लगी है, अब मैं इसमें डाल दूँगी थोड़े से सूखे मसाले। लाल मिर्च पाउडर डाला है और धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर मैं नहीं डाल रही हूँ, आप चाहें तो डाल सकते हैं। और ये मैं sandwich के लिए यहाँ पे भुजिया टाइप बना रही हूँ, या आलू का भरता या भुजिया, जो भी आप बोलना चाहें तो वो बना रही हूँ। sandwich आलू वाले थोड़ा सा डिफरेंट बनाऊंगी, या फिर सिंपल आलू से भी मैं बना लेती हूँ ऐसे ही, मतलब बॉयल आलू से बिना फ्राई किए, लेकिन आज फ्राई करूँगी, थोड़े से डिफरेंट बनेंगे, टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अच्छे से इसको मैं मिक्स कर लूँगी। और आलू मैंने हाथ से ही तोड़ लिए हैं, छील के रख दिए थे, नमक डाल दिया है टेस्ट के हिसाब से, एक चम्मच डाला है अमचूर पाउडर और।
और आधा चम्मच मैंने यहाँ पे डाला है गरम मसाला। बस अब इसको अच्छे से मिक्स करूँगी और फिर भूनना है, इसको चलाते रहना है, भूनना है। तो यहाँ पे करीब दो तीन मिनट लगेगी इसको भूनने में। बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है और बहुत ही अच्छी सी ये फिलिंग हमारी तैयार होती है। या तो आप इसको पराठे के साथ ले लें, साइड में जैसे दाल वगैरह के साथ सब्जी, वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत ही टेस्टी सी ये रेसिपी बनती है, लेकिन मैं इसको यहाँ sandwich में यूज़ करूँगी। तो देखिए भुर्जी हमारी अच्छे से भुन गई है। धनिया डाल सकते हैं हरा इसमें अगर आपको पसंद है तो, लेकिन मैं नहीं डाल रही हूँ, बच्चों ने मना कर दिया है। और बच्चों का ही खाना है तो बच्चों को जो पसंद है वही करना चाहिए, तो इसलिए मैंने धनिया नहीं डाला। हालांकि मेरे बच्चों को धनिया का फ्लेवर पसंद है, लेकिन आज उन्होंने मना कर दिया, तो इसलिए इसको मैंने ठंडा होने के लिए निकाल लिया था बर्तन में। और यहाँ पे थोड़ी सी मैं तैयारी कर रही हूँ। थोड़ा सा केचप लिया है, करीब दो चम्मच के करीब, एक चम्मच मैंने इसमें शेजवान चटनी का मिलाया है। तो अच्छे से इसको मिक्स कर लूँगी, क्योंकि मैंने फिलिंग में लहसुन अदरक कुछ भी यूज़ नहीं किया है। शेजवान चटनी में लहसुन अदरक का फ्लेवर काफ़ी होता है, तेज़ होता है, तो इसलिए तो बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आएगा मिक्स होने के बाद। और ये ग्रीन चटनी बना ली है, मिंट वाली और हरे धनिए वाली, तो दोनों चटनी तैयार हैं। एक एक स्लाइस पे मैं यहाँ पे ये चटनी लगाऊंगी, रेड वाली जो मिक्स करके बनाई है। आप केचप भी लगा सकते हैं खाली, लेकिन हाँ खाली शेजवान अच्छी नहीं लगती, बहुत ही तीखा सा फ्लेवर होता है। और एक एक स्लाइस पे मैं ग्रीन चटनी लगा लूँगी। तो इस तरह से sandwich बनाऊंगी। और कोई बटर वगैरह मैंने पहले कुछ भी यूज़ नहीं किया है, बिल्कुल सिंपल ये sandwich बनेंगे हमारे। तो तीन स्लाइस पे मैंने रेड चटनी लगा ली है और फिर ये आलू की जो है भुजी इसके अंदर अच्छे से भर दूंगी। और हमारे लैंग्वेज में इसको भुजी बोला जाता है, <laughs> भुजिया वगैरह या फिलिंग वगैरह नहीं बोलते, हालांकि मैं बोल देती हूँ। तो ये अच्छे से भरना है इसमें, जितना भी आपको पसंद हो। आलू आप ज़्यादा खाना पसंद करते हैं ज़्यादा भर लें, कम खाना पसंद करते हैं कम भर लें, क्योंकि मसाले के फ्लेवर इसमें बहुत अच्छे हैं, तो कम से भी टेस्ट आएगा, ऐसा नहीं है। तो मैं अच्छे से इसमें ये भर लूँगी, अच्छे से फैला लूँगी। और इस टाइम भी इसमें बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ रही है। और तो देखिए एक साइड पे मैं ये हरी चटनी लगा दूँगी। तो बस यहाँ पे हमारे sandwich हो जाएंगे तैयार।
तवा रख दिया है गर्म होने के लिए और उस पर थोड़ा सा बटर डाल दिया है। अच्छे से इसको फैला लूँगी और फिर इस पर मैं ब्रेड की स्लाइस रख दूँगी। और बटर थोड़ा सा ज़्यादा हो गया था तो मैंने यहाँ पे दोनों साइड से इसको पलट दिया है, जिससे कि दोनों साइड बटर अच्छे से लग जाए। बहुत ज़्यादा ऑयली हो जाएगा अगर एक साइड ही सारा हो जाए, तो इसलिए मैंने पलट दिया था एक sandwich को, मतलब एक स्लाइस को। तो इसको मैं यहाँ पे घुमा रही हूँ, जिससे कि बटर ना फिर बीच में बच जाता है ना तवे पे, तो वो जल जाता है, तो इसलिए अच्छे से इसी पे कोट हो जाएगा। और एक साइड से हमारे sandwich सिक चुके हैं, अब मैं इसको दूसरी साइड से पलट दूँगी।
तो मीडियम आंच पे क्रिस्पी से हमें sandwich सेक लेने हैं। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही सिंपल तरीके से बने हुए ये sandwich. और कलर आप देखिए, बहुत ज़्यादा बटर मैंने यूज़ नहीं किया है, नहीं तो बहुत ऑयली हो जाते हैं। और ये देखिए हल्की हल्की ग्रीन चटनी, हल्की हल्की रेड चटनी और बीच में ये भुजिया। तो बहुत ही टेस्टी से डिफरेंट से हमारे sandwich बने हैं। और देखिए यहाँ पे गार्निश कर दिया है मिंट से सॉस को, ये सॉस या केचप जो भी, तो मैंने तो केचप लिया है। और ये हमारी आज की breakfast की प्लेट लग गई है। तो आइए आप लोग भी एंजॉय करिए, बहुत ही टेस्टी है।
खाना पीना हो गया और सारा मेरा किचन का काम कंप्लीट हो गया है। तो अब सोचा वीडियो देखती हूँ, तो वीडियो देखा, काफ़ी लंबी वीडियो हो गई है। और मैं सोच रही थी इस वीडियो में आपके साथ ग्रोसरी शेयर करना, क्योंकि इससे पहले आपको दो वीडियो स्टॉक की मिली है और उससे पहले की वीडियो में ग्रोसरी शॉपिंग की थी, तो अभी तक वो आपके साथ शेयर नहीं की, तो बस रखी हुई है। तो आज मैं सब कुछ जगह पे रखने वाली हूँ, तो सोचा चलिए थोड़ा सा आपको दिखा दूँ, लेकिन ये वीडियो काफ़ी बड़ी हो रही है तो इसमें तो आ नहीं पाएगा। वो मैं क्लिप अलग रिकॉर्ड कर लेती हूँ। रिकॉर्ड मुझे अभी करना था क्योंकि बस सारा काम हो चुका है और टाइम काफ़ी है, तो सोचा चलिए ग्रोसरी भी सिंगवा लेती हूँ। इसको भी सिंगवाने का ना काम बहुत बड़ा होता है, तो एक दिन के लिए ऐसे ही छोड़ती हूँ, एक दिन बाद ही सब सामान जो है मैं रखती हूँ। अब जो सामान मुझे लगता है कि उसको मैं वॉश कर लूँगी तो वो वॉश कर लूँगी, सुखा दूँगी धूप में, और जो खाली करना है तो उनके रैपर मैं फेंक देती हूँ और उनको मैं डब्बे में डाल देती हूँ। तो इस तरह से मैं सारी ग्रोसरी अपनी रख दूँगी, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा आपके साथ शेयर करना था, तो बस इस वीडियो का एंड मैं यहीं पे कर रही हूँ। और ग्रोसरी किसी दूसरी वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगी। हालांकि अभी मैं रिकॉर्ड करूँगी क्योंकि अभी मेरे पास काफ़ी टाइम है और मुझे रखनी भी है, कब तक ऐसे पड़ी रहेगी, दो दिन हो गए हैं रखे रखे ऐसे ही। तो आज की वीडियो में जो भी मैंने आपके साथ शेयर किया, अगर उसमें से कुछ भी आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा चैनल को अगर आपने अभी तक नहीं किया है। इसी के साथ करती हूँ वीडियो का एंड, मिलूंगी कल आपसे एक प्यारी सी अच्छी सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.